Hello everyone, this is Umesh और आप देख रहे हैं class9 की साइंस, जिसका चैप्टर नंबर सेवन है बायोलॉजी का। ठीक है, सो जैसे कि चैप्टर नेम है Diversity in Living Organism, जो कि ये जीवों में विविधताएँ किस टाइप की होती हैं, किस किस टाइप के जीव होते हैं, ये लेसन हम आज पढ़ेंगे। उससे पहले क्या है कि जैसे कि, अ, कोविड की सिचुएशन डे बाय डे और बेकार होती जा रही है, जिसकी वजह से कुछ कॉलेजेस, स्टेट्स के कॉलेजेस बंद हो गए हैं, बहुत से कॉलेजेस में छुट्टियाँ पड़ गई हैं बच्चों की जूनियर और सीनियर क्लासेस के लिए। सो, अ, मैंने सोचा कि क्लासेस अगर ऑफलाइन नहीं हो रही हैं तो बच्चों की पढ़ाई बीच में ब्रेक ना हो, इस वजह से मैंने सोचा कि वीडियो ही बनाकर आप लोगों को कंटिन्यू रखा जाए। ठीक है, सो चैप्टर हम जी पढ़ते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले बात आती है कि Diversity in Living Organism का मतलब क्या होता है, जीवों में विविधताएँ किस टाइप की होती हैं। ओके, सो जैसे कि, अ, कभी आपने सोचा है कि हमारे चारों ओर कितने प्रकार के जीव के समूह, ग्रुप्स पाए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि सभी जो, अ, स्पीशीज़ होती हैं, ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो एक दूसरे से ना किसी ना किसी टाइप से, किसी ना किसी, अ, रूप में डिफरेंट होते हैं। एक जैसे तो होते हैं बट थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं। ठीक है, जैसे कि, अ, आप अपने आप को ही देख लीजिएगा, अगर आपके फ्रेंड्स हों, कोई लंबा होगा कोई छोटा होगा, ठीक है, किसी के फेसेस एक्सप्रेशंस अलग होंगे, किसी की बॉडी लैंग्वेज अलग होगी, तो मतलब क्या है कि सब में आप जो है डिफरेंस देखेंगे। ठीक है, तो अगर हम पृथ्वी पर रहने वाले जीवों की बात करें तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जिनका आकार क्या है, जिनके जो साइज़ होता है वो माइक्रोस्कोप से ही देखा जाता है। ठीक है, और जैसे कि व्हेल मछली हो गई आपकी, उसे तो आप बिना डायरेक्टली भी वैसे ही देख सकते हो। तो, तो इसी चीज़ों के लिए, इन्हीं ऑर्गेनिजम्स के लिए, इनको लाइफ को शो करने के लिए, इनके ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, इन लोगों की स्टडी करने के लिए, इन सारे जीवों की, ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करने के लिए इसको एक क्रम में, एक सीक्वेंस में हम जो है इसको पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसी जो हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले बात आती है हमारे पास क्लासिफिकेशन, यानी कि इनका वर्गीकरण क्या होता है। ठीक है, तो क्या है, science of arranging organism in a series of group and sub groups on the basis of similarities and dissimilarities. Aristotle classified on the basis of their habitat, means the place they live in water, in air and on land. It means कि जैसे मैंने बताया था कि जो जीवों में, ऑर्गेनिजम्स में समानता और असमानता के आधार पर उनको क्या है, किसी एक सीरीज में, एक सीक्वेंस में, ग्रुप्स में उनको बांट दिया जाता है। और जैसे कि अरस्तु यानी कि एरिस्टोटल ने क्या करा, उन, आ, उनको क्लासिफाइड किया उनके हैबिटेट को बेस मानकर।
ठीक है, जैसे वो पानी में रहते हैं या हवा में रहते हैं या ज़मीन पर रहते हैं, ठीक है ना। <clears throat> उसके बाद अगर हम कुछ बेसिक करेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं क्लासिफिकेशन की कि क्या-क्या होती है, क्या-क्या इसके बेसिस होते हैं, तो जो नेचर ऑफ सेल्स की बात करें तो अगर आ, कोशिकाओं की अगर प्रकृति बात करें तो प्रोकार्योटिक होती हैं या यूकार्योटिक होती हैं, ओके। और अगर सेल्यूलरिटी देखा जाए, कोशिकीय देखा जाए तो यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टीसेल्युलर भी हो सकते हैं, उसमें वो देखने वाली बात होगी। और अगर इनके जो है संगठन का स्तर देखा जाए, यानी कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखा जाए तो सेल्यूलर भी हो सकते हैं, टिश्यूज़ भी हो सकते हैं, ऑर्गन्स भी हो सकते हैं और ऑर्गन सिस्टम भी हो सकते हैं, यानी कि सेल्यूलर टिश्यूज़ को उत्तक बोला जाता है हिंदी में, ऑर्गन्स को अंग बोला जाता है, जो तुम्हारे अंग होते हैं, और अंग का सिस्टम जो होता है, अंग की प्रणाली क्या होती है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, कि इनकी न्यूट्रिशन की कौन-कौन सी मोड्स होते हैं, कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं, ठीक है। ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक क्या है कि वो ऑटोट्रॉफिक वो चीज़ होती है जिसे स्वयं पोषी बोला जाता है, मतलब कि वो ऑर्गेनिज्म या वो प्लांट्स जो अपना फूड अपने आप बनाते हैं वो हमारे ऑटोट्रॉफ में आते हैं। जैसे कि प्लांट्स फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड बनाते हैं तो वो हमारा हो गया ऑटोट्रॉफिक। इसी टाइप से हेटेरोट्रॉफिक होता है जो कि दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड रहते हैं। It means humans also being an a heterotrophic, कि जो ह्यूमंस है वो ऑलरेडी क्या है, हेटेरोट्रॉफिक है, ठीक है, नेचर में। सो, ये चीज़ तो समझ गए होगे आप, है ना। तो आगे पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। अब बात कर लेते हैं विकास का वर्गीकरण, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ इवोल्यूशन किस टाइप से होता है। जैसे कि जितने भी सभी जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी जो फिजिकल स्ट्रक्चर होता है और जो वर्किंग होता है उनके आधार पर, उनके बेस पर उनको हम पहचान लेते हैं, ठीक है, और उनको क्या है क्लासिफाइड कर देते हैं। जैसे कि फिजिकल जो उनकी बनावट होती है, उनकी कुछ क्वालिटीज़ होती हैं, ठीक है, और कंपैरिजन टू ज़्यादा क्या है उसमें डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। और लेकिन इसमें जो है ना, इसमें टाइम की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, ठीक है। सो इसी के अकॉर्डिंग क्या है कि 1859 में, या फिर आप कह सकते हो 1855, ठीक है, इसी के आसपास लगभग, क्योंकि बहुत सी बुक में 1859 भी है और कहीं कहीं कुछ अलग भी डेट ऑफ बर्थ दे रखी होती है। चार्ल्स जो डार्विन थे उन्होंने अपनी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ में जो है डेवलपमेंट यानी कि इवोल्यूशन या का जो है उन्होंने पहली बार अपना विचार प्रस्तुत किए थे, ठीक है। और क्या है कि अगर हम इनकी क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन और डेवलपमेंट के बारे में देखें, इवोल्यूशन के बारे में देखें, तो हम देखते हैं कि कुछ जीव जो जीवों का जो समूह होता है, ग्रुप होता है, वो फिजिकल अगर स्ट्रक्चर उनकी बात करें तो प्राचीन समय से, एशियंट टाइम से लेकर आज तक उसमें कोई ख़ास परिवर्तन नहीं हुआ, ख़ास कोई उसमें जो मॉडिफिकेशन होता है, अपग्रेडेशन होता है और जो है चेंजेस नहीं हुए हैं। लेकिन कुछ जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें डिफरेंसेस दिखाई दे जाते हैं, ठीक है। सो जिन लोगों के जैसे लिखा है, those who acquired certain special characters during the time period are known as advanced और हायर ऑर्गेनिज्म। जिन लोगों ने समय अवधि के दौरान कुछ विशेष चरित्र प्राप्त किए थे उन्हें उन्नत या उच्च जीव के रूप में जाना जाता है, ठीक है। सो ये चीज़ तो थोड़ी सी बात हो गई है। अब क्या है, अब बात आती है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आती है कि बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, ठीक है। तो बायोडाइवर्सिटी के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये जो उस एरिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी लाइफ फॉर्म्स को जो यूज़ किया जाता है या उन वो जो अपनी लाइफ पीरियड में जो अपने एरियाज़ में लाइफ स्पेंड कर रहे होते हैं उनको जो है एक टाइप से टर्म को यूज़ करने के लिए किया जाने वाला जो शब्द होता है वो हमारा बायोडाइवर्सिटी कहलाता है, ओके। और क्या है ये जो है ना, these life forms depend on each other on the environment and result in stable community. ये क्या है, अपने जीवन को, अपनी लाइफ को क्या है, एक दूसरे पर निर्भर करते हैं और इन्वायरमेंटल कंडीशंस पर भी डिपेंड रहते हैं, ठीक है। और human is also part of biodiversity, और जो ह्यूमन है वो इसका क्या है, इसी का एक पार्ट है बायोडाइवर्सिटी का, ओके। और अगर ऐसा एस्टिमेट लगाया जाए, ऐसा अनुमान लगाते हैं, इस प्लानट पर लगभग करोड़ों प्रजातियां हैं, जिसमें हम कुछ ही लगभग ट्वेंटी लैक्स प्रजातियों के बारे में जानते हैं, ठीक है ना। तो आप खुद लगा सकते हो कि कितने हैं और कितनों के बारे में हम जान सकते हैं। चलेगा, आगे बढ़ लेते हैं। अब बात आती है कि इनका हम कैसे हियार्की, हियार्की का मतलब होता है उनका पद का अनुक्रमांक, यानी कि उनको किस किस टाइप से, किस किस स्टेप्स के बाद, मतलब किस किस टाइप से वो उनका क्रम होता है, ठीक है। सो देख लेते हैं।
अर्नेस्ट हैकल 1894, ओके, और रॉबर्ट वाइटेकर 1969 और कार्ल बॉयस 1977। ये जितने भी साइंटिस्ट थे तीनों, इन्होंने क्या करा, इन्होंने लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो है काफ़ी बोल्डली कैटेगरीज में, किंगडम्स में बांटा, <clears throat> यानी कि इन्होंने इसको डिवाइड करने का जो है प्रयास किया। ठीक है, वाइटेकर ने क्या करा था, वाइटेकर ने ये प्रयास किया, ये उसने थोड़ा सा जो है कोशिश करी कि इनको पांच टर्म में बांट दिया जाए, यानी कि पांच किंगडम्स में इसको डिवाइड कर दिया जाए। वो कौन कौन से थे? मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी या फंजाई बोल सकते हो, फंगी भी बोल सकते हो, प्लांटेई यानी कि प्लांटी भी बोल सकते हो, और एनिमिलिया। ठीक है, इनको इन्होंने इसमें पांच समूहों में इसको बांट दिया। और जो कार्ल बाइस थे उन्होंने मोनेरा को आर्कबैक्टीरिया और you bacteria में बांट दे दिया। आर्क बैक्टीरिया एशियन टाइम और you bacteria modern time का। ठीक है, सो अब क्या था कि इन्होंने इसको आगे जब अगर हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने कुछ ग्रुप्स में इसको डिवाइड किया। सबसे पहला आता है किंगडम्स, ठीक है, उसके बाद आता है डिवीज़न, फाइलम। ठीक है, फाइलम जो होता है वो हमारा जंतुओं के लिए, लो एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाएगा टर्म, और डिवीज़न जो है वो हमारे प्लांट्स के लिए यूज़ की जाएंगे टर्म को। जहाँ भी हम डिवीज़न की बात करेंगे वहाँ हम प्लांट्स की बात करेंगे, और जहाँ हम फाइलम की बात करेंगे वहाँ हम एनिमल्स की या जंतुओं की बात करेंगे। उसके बाद आती है क्या आपकी क्लास, यानी कि वर्ग कौन सा है। उसके बाद आते हैं आपके ऑर्डर, ठीक है, कि वो कौन से ऑर्डर में है। उसके बाद फैमिली आती है, फिर आता है उसका जीनस, यानी कि उसका जो वंश है वो वंश, यानी कि वो जैसे कहते हैं ना इसके पूर्वज हमारे वंश पुराने, हमारे इतने वंश पूर्वज हमारे ऐसे थे, ये थे, वो थे, तो वो वाला वंश की बात आती है। फिर उसके बाद आती है स्पेशीज़, यानी कि जाति क्या होती है उनकी। ठीक है, तो इनके अरा इनके बारे में हम जैसे कि धीरे धीरे पढ़ेंगे आगे, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। ठीक है, तो धीरे धीरे हम इसके बारे में पढ़ेंगे। सो I hope कि आपको वीडियो को जो मैं बना रहा हूँ और जो वीडियो है इसमें आपको समझ में आ रहा होगा। और जैसे जैसे अगर आपको समझ में आता है तो वीडियो के लास्ट में आप वीडियो क्लास देखने के बाद नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। और हाँ, सीधी सी बात यह है कि भाई ज़्यादा तो मैं बढ़ाई चढ़ाई नहीं करता, बट क्या है कि अगर क्योंकि मैं क्लासेस से रिलेटेड, सब्जेक्ट से related, math, physics, chemistry, bio और हो सकता है तो रीजनिंग, इन सब की वीडियो जो है जैसे मुझे टाइम मिलता है तो मैं इसकी वीडियोस बना के डाल देता हूँ। सो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो मेरी जितनी भी जो भी वीडियोस मैं आगे अपलोड करूँगा, रीजनिंग की हो, मैथ की हो, साइंस हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, कंप्यूटर या अदर सब्जेक्ट जो भी हो, GK, general knowledge, current affairs, तो इन सब की वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच जाएंगे और आप उसको आराम से देख सकते हो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पे क्लिक कर देना। चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहले बात आती है किंगडम मोनेरा, कि किंगडम मोनेरा क्या होता है। ठीक है, देखो इन जीवों में क्या होता है, इन जो ऑर्गेनिज्म क्या होता है ना तो इसमें कोई जो है न्यूक्लियस होता है, ठीक है, और ना ही ये मल्टी सेलुलर होते हैं। ओके, ये हमेशा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होंगे और इनके अंदर सेल ऑर्गेनेल्स भी नहीं पाए जाते, यानी कि कोशिका के जो अंग होते हैं वो इसमें पाए नहीं जाते। ठीक है, इनमें क्या है, कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। कंपलसरी नहीं है कि होगी ही होगी, हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। ठीक है, और बात की जाए तो ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करने में सक्षम होते हैं, एबल होते हैं। ठीक है, और अगर न्यूट्रिशन की बात की जाए तो ये ऑटोट्रॉफिक भी हो सकते हैं और हेटेरोट्रॉफिक भी हो सकते हैं, दोनों टाइप की हो सकते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर साइनोबैक्टीरिया की बात की जाए, माइकोप्लाज्मा की बात की जाए, ठीक है, जीवाणुओं की बात की जाए, वो सब हमारे किस में आ जाते हैं, किंगडम मोनेरा में आ जाते हैं। I hope कि आपको किंगडम मोनेरा के बारे में समझ में आ गया होगा। सो चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं। आगे हम जैसे कि धीरे धीरे आगे क्लासेस को बढ़ाएंगे इस वीडियो को, तो उसमें आपको सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो अब देखिए, अब आता है किंगडम प्रोटिस्टा के बारे में। ठीक है, ठीक है, तो जो हमारा प्रोटिस्टा होता है किंगडम, वो क्या होता है, एक तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होगा। ठीक है, दूसरी बात यानी कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म का मतलब होता है एक कोशिकीय, उसमें केवल एक सेल होगा, उसके अलावा यानी कि सिंगल सेल टाइप का। यहाँ पर जो सेल टर्म यूज़ हो रही है वो एज अ कोशिका के लिए यूज़ हो रही है, ना कि आप कोई बैटरी का सेल समझो, ना कुछ चीज़ें बेचने वाली जैसे सेल होती है ना, सेल होता है, सेल करना, बहुत से बच्चे उसको सेल भी पढ़ते हैं, सेल भी पढ़ते हैं, तो सेल अलग होता है और सेल अलग होता है। ओके, सो क्या होता है कि इसमें ए वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, यानी कि जो इसमें न्यूक्लियस होता है, केंद्रक जिसको बोला जाएगा, वो इसमें अच्छी तरह से डिफाइंड होता है, यानी कि अच्छी तरह से उसके अंदर संरचनाएं पाई जाती हैं। ओके, सो और क्या है इसमें सेल्स ऑर्गेनेल्स भी प्रेजेंट होते हैं। दे मे बी ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक, यानी कि ये क्या है, ये ऑटोट्रॉफिक भी हो सकते हैं और हेटेरोट्रॉफिक भी, कोई कंपलसरी इसमें नहीं है।
अगला पॉइंट बात कर लेते हैं, some of these organism have appendages like cilia and flagella for movement. ठीक है, इसमें जो है कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो कि मूवमेंट के लिए होते हैं, लाइक सिलिया और फ्लैगेला में। They produce by both sexual and asexual matter, यानी कि ये जो प्रोड्यूस करते मतलब रिप्रोडक्ट करते हैं, ठीक है, वो दोनों टाइप से कर सकते हैं, लाइक सेक्सुअल टाइप से भी और एसेक्सुअल टाइप से भी। ओके, जैसे कि शैवाल हो गए आपके, पैरामीशियम हो गया, अमीबा हो गया, युगलिना हो गया, ठीक है, डायटम हो गया, प्रोटोजोन्स हो गया, वो सब इसके क्या हो जाएंगे, एग्जाम्पल हो जाएंगे। समझ गए बच्चों? आगे बढ़ लेते हैं। सो, जैसे कि नेक्स्ट आपका ये आया है किंगडम फंजाई, यानी कि इसको बोला जाता है कवक हिंदी में। <coughs> तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। इसमें जैसे कि इसके जो एग्जाम्पल्स होते हैं, और जैसे ईस्ट हो गया, मशरूम्स हो गए, मोल्ड हो गया, राइपोजोपस हो गया, वो क्या है इसके एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। ठीक है, और दूसरी बात क्या है, ये हेटेरोट्रॉफिक और यूकैरियोटिक टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं, कह सकते हो उन्हें जो है सेप्रोफाइट्स भी होते हैं। ठीक है, और क्या है कि इन्हें परजीवी भी बोला जाता है। ठीक है, और क्या है कि इसमें some of them live with close relationship with algae and plants forming lichens mycorrhizae. ठीक है, सो क्या है कि आ, ये अच्छी तरह से रिलेशनशिप में रहते हैं, यानी कि अच्छी तरह से जो है ये एल्गी और प्लांट्स आपस में साथ में रहते हैं। और क्या है कि इनमें बहुत सो में एबिलिटी होती है कि वो मल्टी सेल्यूलर हो जाए, जैसे कि एग्जांपल तो मैंने तुम्हें बता ही दिए हैं। ठीक है, चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं। अब बात आ जाती है किंगडम प्लांटाई की, या जैसे कि प्लांटाई का मतलब होता है प्लांट, हम पादप यानी कि प्लांट्स के बारे में हम पढ़ लेते हैं। <coughs> ये क्या होते हैं, ये मल्टीसेल्यूलर यूकैरियोटिक सिस्टम्स होते हैं, ऑर्गेनिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये किंगडम क्या होता है, इंक्लूड करता है सारे प्लांट की स्पीशीज़ को। ओके, और क्या है कि आ, ये ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, अपना फूड अपने आप बनाते हैं, क्योंकि प्लांट्स अपना फूड अपने आप बनाते हैं, बट कुछ प्लांट्स होते हैं जो दूसरों को भी खाते हैं। ओके, और क्या है कि they further classified into five major division.
इनको पांच जो मेजर डिवीज़न है, डिवीज़न को मैंने बोला था कि हम प्लांट्स के बारे में पढ़ेंगे तो डिवीज़न के बारे में पढ़ेंगे। तो पांच इनके जो मेजर डिवीज़न होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? थैलोफाइटा, वायरोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे आगे आने वाली जो है आगे जो क्लास चल रही है आपकी, इसी में पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले बात आ जाती है डिवीज़न थैलोफाइटा। सॉरी, तो डिवीज़न थैलोफाइटा के बारे में पढ़ लेते हैं। तो body of organism is not differentiate into organs, यानी कि क्या है कि इसमें पौधों की जो ऑर्गेनिज्म की बॉडी होती है वो ऑर्गन्स में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, ठीक है। मेनली क्या है, aquatic found only in fresh and marine water. अगर मेनली बात की जाए, अगर एक्वेटिक की बात की जाए, जलीय की बात की जाए, जल के अंदर की बात की जाए, तो वो फ्रेश, ताज़े और समुद्री जो वाटर होता है, पानी होता है, उसमें वो पाए जाते हैं। Tissues for conduction of material and for mechanical strength is absent, यानी कि <clears throat> जो संचालन के लिए, कंडक्शन के लिए, ठीक है, मैकेनिकल जो स्ट्रेंथ होती है टिश्यूज़ की, वो क्या होती है, अब्सेंट होती है, ठीक है। और क्या है कि वो कवर्ड किए जाते हैं किस चीज़ से, श्लेष, श्लेष्मा यानी कि माइसेलिएज से जो है वो कवर्ड किए जाते हैं। और एल्गी, अगर एल्गी की बात की जाए तो वो एल्गी इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, यानी कि शैवाल जिसे बोला जाएगा। और ये जो है रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, वेजिटेटिव तरीके से कर सकते हैं, एसेक्सुअल भी कर सकते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर सकते हैं। जैसे कि आपको देखो साइडों में आपको डायग्राम भी आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। तो चलिएगा आगे बढ़ लेते हैं। अब बात आती है ब्रायोफाइटा की। ब्रायोफाइटा की बात कर लेते हैं तो इसको उभयचर नाम से भी बोला जाता है, ठीक है। उभयचर का मतलब होता है कि ये दोनों टाइप के होते हैं। इसमें क्या है कि जो इसका जो तना होता है और जो पत्ते होते हैं, जो लीव्स होती है, उस टाइप में ये क्या है, डिवाइड किया जाता है। मतलब ये रूट्स में, लीफ में और स्टेम्स में लाइक स्टेच डिफ्रेंशिएट कर सकते हो आप, इसको देख सकते हो आराम से, ठीक है। और क्या है, इसका जो एक पार्ट होता है उसमें तो पानी रहता है और दूसरे पार्ट जो होता है वो उसमें जो संवहन होता है उसका, कंडक्टिंग होती है, कंडक्शन होता है, उसमें टिश्यूज़ नहीं पाए जाते, ठीक है। और जो एम्फीबियन हमारा ग्रुप होता है प्लांट किंगडम का, उसको उसको कहा जाता है, these are known as amphibian of plant kingdom. Plant kingdom का जो है एम्फीबियन, इसको उभयचर हमारा इसको कहा जाता है।
और ये भी जो रिप्रोड्यूस होते हैं वेजिटेटिव तरीके से भी होते हैं, यानी कि वनस्पतिक टाइप से जो है ना, ये सेक्सुअल टाइप से और सेक्सुअल टाइप से, दोनों टाइप से। फुनरिया, एंथोसेरस और मर्चेंटिया इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हो जाएंगे, ठीक है। मार्केसिया हो गया, ठीक है, मॉस हो गया, ये सब इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अब बात आती है टेरिडोफाइटा, जो इसमें पी है वो साइलेंट है, इसलिए हम इसको टेरिडोफाइटा बोले जाएगा, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें हम डिफ्रेंशिएट इसमें भी कर सकते हैं जो है लीव, स्टीम एंड रूट्स में, ठीक है। बट इसमें क्या है कि एक पार्ट से लेकर दूसरे पार्ट तक जो है उसका अगर हम कंडक्शन करेंगे तो उसमें टिश्यूज़ भी पाए जाते हैं, ठीक है। बट क्या है, इसमें आ, सभी टाइप के जो फ्रूट्स हैं वो नहीं लगते, उनमें स्पोर्स होते हैं, यानी कि बीजाणुज होते हैं, और इन्हें क्रिप्टोग्राम्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और इनका अगर मैं एग्जाम्पल्स की बात करूं तो एग्जाम्पल्स उसको हो जाएगा फर्न, मार्सिलिया, हॉर्स टेल, ठीक है। ये सब इसके क्या हो जाएंगे, एग्जाम्पल्स हो जाएंगे, ओके। चलिएगा आगे बढ़ लेते हैं। अब आ जाता है जिम्नोस्पर्म। अब ये क्या है कि ये दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, एक होता है जिम्नो, एक होता है स्पर्म। जिम्नो का मड़, जो मतलब होता है वो होता है नेक्ड, नग्न, ओके। और स्पर्म का जो स्पर्मा का मतलब होता है वो होता है बीज, सीड्स, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म जो जो है इसमें क्या होता है, ये these are perennial evergreen trees having body trunks, ठीक है। सॉरी, क्या ये बारहमासी यानी कि एवरग्रीन का मतलब होता है साल भर, सदाबहार पेड़ के नाम से इसको हम कह सकते हैं। और जो इनकी वुड होती है, लकड़ी होती है, उसमें तने होते हैं, ठीक है। और जैसे कि क्या है, bear cones in which seeds are placed, यानी कि ये कोन टाइप के, त्रिकोण, ट्रायंगल टाइप का क्या है धारण करते हैं। इसमें क्या होता है, उसमें बीज रखे हुए होते हैं, सीड्स रखे हुए होते हैं। जैसे पाइनस की बात की जाए, साइकस की बात की जाए, ठीक है, ये सब इसके आपके क्या होंगे, एग्जाम्पल हो जाएंगे। और साइकोया जो है सेम्बीरियस पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे लंबा पेड़ है, जो कि 125 मीटर का 125 मीटर्स का होता है। ओके, सो ये सब एग्जाम्पल है, आप साइड में इसको डायग्राम भी देख सकते हो। क्योंकि ये जो वीडियो बना रहा हूँ मैं, थोड़ा सा मेरे पास टूल्स की कमी है, सो अभी फ़िलहाल हाल फ़िलहाल में मैं जो है मोबाइल से बनाया जा रहा है। सो जब मैं ऑनलाइन क्लासेस आपके लाइव लूँगा तो उसमें मैं सभी चीज़ों का यूज़ करूँगा। ओके, सो फ़िलहाल आप इसको आराम से पढ़िएगा। अगली बात आ जाती है एंजियोस्पर्म की। अब एंजियोस्पर्म भी दो जो है ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, ठीक है, एंजिया और स्पर्मा। तो एनजीओ का मतलब होता है ढका हुआ, कवर्ड किया हुआ, और स्पर्मा का अर्थ वही होता है बी, बीज यानी कि सीड्स। सो क्या है कि विशेष कवर्ड से ढके हुए होते हैं जिन्हें फल कहा जाता है, ठीक है। वो क्या करता है अपने रिप्रोडक्शन के लिए ऑर्गन्स में क्या है फूल को क्या करते हैं बियर कर लेते हैं, फूल रखे रहते हैं। जैसे प्लांट्स देखो दिख रहा होगा, ठीक है, ये आपको प्लांट दिख रहा है ना, इसमें है। ओके, और ये क्या है दो ग्रुप्स में इसको हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। दो ग्रुप्स में क्या करते हैं हम इसको डिवाइड करते हैं, मोनोकोट्स और डाइकोट्स। लाइक जैसे क्या है, आप अगर आ, इसकी अगर बात की जाए तो जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो क्या होगा एग्जाम्पल, जैसे कि आपका गेहूँ हो गया यानी कि वीट हो गया, चावल हो गए, गुलाब का फूल हो गया, टमाटोज़ हो गया, वो इसके क्या है एग्जाम्पल हो जाएंगे। ओके, चलिएगा आगे बढ़ लेते हैं। अब बात आती है एनिमेलिया। <clears throat> देखो एनिमेलिया के डायग्राम से आपको पता चल रहा होगा सब कुछ, इसमें तो मुझे ज़्यादा बताने की कोशिश भी नहीं होगी, फिर भी चलिए बता देते हैं क्योंकि काम है हमारा बताना, आपका काम है पढ़ना, हमारा काम है पढ़ाना। सो चलिएगा पढ़ लेते हैं आगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आराम से पढ़ो, मन लगा कर पढ़ो। सो अगर इसकी हम बात कर लेते हैं मेन करेक्टरिस्टिक्स की इस किंगडम की, तो क्या है, these are eukaryotic organic organism और ऑफ हेट्रोट्रॉफिक नेचर। ये क्या है कि हेट्रोट्रॉफिक नेचर के होते हैं, ठीक है। क्यों हेट्रोट्रॉफिक, जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि ये अपना फूड अपने आप नहीं बनाते, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर यानी कि सिंगल सेल और मल्टी सेलुलर यानी कि मल्टीपल सेल, ठीक है। और क्या है कि इनके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती और ना ही इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट होता। और ये भी आगे क्या है बहुत सारे ग्रुप्स में डिवाइड किए जाते हैं। पढ़ लेते हैं आगे। बात आती है फाइलम्स की। फाइलम का मतलब जैसे मैंने बताया था जिसमें हम एनिमल्स के बारे में बात करते हैं वो हमारा फाइलम होता है, ठीक है। सो अब इसके बारे में बात कर लेते हैं पेरीफेरा के बारे में।
अब क्या होता है कि ये ये जो जानवर होते हैं, ये जो एनिमल्स होते हैं, अपने जो बॉडी पर, अपने बॉडी के सरफेस पर छोटे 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 होल्स रहते हैं इनकी बॉडी पर, ठीक है। और क्या है, दे आर एक्वेटिक और सेडेंट्री मीन्स नॉट मोटाइल्स। ये एक्वेटिक होते हैं और गतिहीन भी होते हैं। उनके पास क्या है, उनकी जो बॉडी होती है, उनकी जो बॉडी डिज़ाइन होती है वो सेलुलर लेवल की होती है, और जो इनके स्केलेटल सिस्टम होता है वो हार्ड होता है, ठीक है। जैसे कि साइकॉन, स्पॉन्जिला, इसके क्या हो जाएंगे एग्जाम्पल। अगले टॉपिक की बात करते हैं, क्वालेटेरेटा, ठीक है। वो जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं जिनके बॉडी का जो डिज़ाइन होता है वो टिश्यूज़ लेवल का होता है, ठीक है। ये एक एक्वेटिक एनिमल होते हैं, ठीक। और जो इनकी शरीर होता है वो जो इनकी दो जो लेयर्स होती हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल लेयर से बना होता है। जैसे कि आपको ये दिख रहा होगा, क्या कहते हैं इसको, आ, नाम भूल गया मैं इसका, ओके, जेली, हाँ जेली फिश कहा जाएगा इसको, जेली फिश, ठीक है। सो देख लीजिएगा इसका एग्जाम्पल क्या है, hydra, Physalia, Obelia, jellyfish are the example of this type of Coelenterata. Okay, आगे देख लेते हैं। अब बात आ जाती है आपकी अगले टॉपिक की, ठीक है। तो <clears throat> अगले टॉपिक की बात करें तो ये है हमारा प्लेटी हेमिल्थनीज। आपको जैसे डायग्राम में दिख रही होगा रेंगने वाले, ठीक है। सो क्या है ये बायलेटरल सिमेट्रिक जो है रिप्रेजेंटेशन करते हैं, जिसमें क्या है थ्री लेयर्स होती हैं, ओके। और ये जो है पृष्ठीय यानी कि सरफेस टाइप के जो है चपटे होते हैं, एकदम से फ्लैट होते हैं, या तो इन्हें पैरासाइट भी कह सकते हो, और एक ये लिविंग यानी कि जिंदा पैरासाइट कह लिविंग भी होते हैं और पैरासाइट भी होते हैं। और जो इनके टिश्यूज़ होते हैं, बॉडी डिज़ाइन जो होती है वो टिश्यूज़ ही मिलकर यानी कि उसी लेवल की होती है। इनके पास कोई कैविटी नहीं होती है बॉडी पर। एग्जाम्पल जैसे बात करें तो Liver fluke, planarian, river flukes, इसके जो है वो एग्जाम्पल हो जाएंगे। ठीक है, अगला बात कर लेते हैं नीमीटोडा या नेमाटोडा बोला जाएगा। ये भी जो है त्रिकोणीय टाइप के जो है जंतु होते हैं, एनिमल होते हैं। ठीक है, लेकिन इनका जो बॉडी है वो एकदम फ्लैट ना होकर एक बेलन टाइप का होता है, बेलनाकार टाइप का होता है, गोल टाइप का। ठीक है, इस इनमें जो पाया जाता है सीडोकोइलम पाया जाता है। इनका जो शरीर की बनावट होती है, डिज़ाइन होता है, वो टिश्यू लेवल का होता है। और मोस्टली क्या होता है, ये पैरासाइटिक होते हैं न्यूट्रिशन में। एकेरिस और विचुरिया इसके क्या है वो एग्जाम्पल हो जाएंगे, जिसके आपको डायग्राम में भी दिख रहे होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगली बात आती है फाइलम एनिलिडा। एग्जाम में आते भी हैं क्वेश्चन इससे रिलेटेड। ठीक है, तो एनिलिडा की बात कर लेते हैं। तो ये बायलेटरल सिमेट्री होता है और आर्स और उसके अलावा ये क्या है, ट्रिपोब्लास्टिक ब्लास्टिक भी होता है। ये आकार में क्या होता है, जैसे देखो आपको जोंक जैसे जो है बारिश के मौसम में जोंक चिपक जाती है टांगों पर, वो ये आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हो। ये देख सकते हो आप, कॉकरोच हो गया आपका, जोंक हो गई आपकी। ठीक है, तो क्या है कि जो इसके ऑर्गन सिस्टम होता है वो बॉडी डिज़ाइन में लेवल का पाया जाता है। और जो इनकी बॉडी होती है वो डिवाइडेड होती है बहुत से सेगमेंट्स में, जिनको क्या बोला जाता है, एनुली कहा जाता है। और फाइलम को ही एनिलिडा के रूप में भी जाना जाता है। अर्थवॉर्म हो गया, लीच हो गई, जोंक, केंचुआ है, वो क्या हो गया, इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। ओके, सो चलिएगा आगे बढ़ लेते हैं। अब आ जाता है आर्थ्रोपोडा। देखो डायग्राम से भी आपको दिख ही रहा होगा कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। और आर्थ्रोपोडा की बात की जाए तो ये सबसे बड़ा क्या है, संघ है। ठीक है, इसमें थ्री जो लेयर्स पाई जाती हैं, जम्स लेयर पाई जाती हैं। और इनके पास क्या होता है, कैविटी होती है इनकी बॉडी में, जो कि ब्लड से भरी होती है। ऑर्गन सिस्टम की बात की जाए तो वो जो है बॉडी डिज़ाइन भी लेवल में पाया जाता है। लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स, जानवरों का सबसे बड़ा ग्रुप है। दे हैव जॉइंट्स लेग्स, इनके जो है जो लेग्स होते हैं वो जॉइंट होते हैं। कॉकरोच, हाउस फ्लाई और ये जो एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो। ठीक है, जैसे कि झींगा भी कह सकते हो, मक्खी, मकड़ी, केकड़े, ये सब एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके आर्थ्रोपोडा के अंदर। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। मॉलुस्का, अब अगला आ जाता है Mollusca. Body cavity is highly reduce, इनकी जो बॉडी की कैविटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है। These animals shows bilateral symmetric, uh, symmetry and are triploblastic, means have three germs layer. ये क्या है, ये भी, अ, जो बायलेटरल सिमेट्री, अ, को शो करते हैं और ट्रिप, अ, ट्रिप्लोब्लास्टिक, अ, जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें तीन जम्प्स लेयर होती हैं, जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा, सीप्स हो गई, ऑक्टोपस हो गया। ठीक है, और ये क्या है, इनका खुद का जो है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। ये क्या है, इनके खुद की मतलब इनकी बॉडी में जो है किडनी होती है जो कि, अ, एक्सक्रीशन में काम आती है। हाईली मस्कुलर फुट होते हैं इनके, जो कि मूवमेंट में काम आते हैं। पीला छिटोन इसके क्या है एग्जाम्पल है। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। फाइलम इचिनोडर्मेटा या इकाइनोडोमेट्रा इसको बोला जाएगा। इसका जो ग्रीक वर्ड है वो एक इकाइनोस है। इकाइनोस का मतलब होता है हैजोंग और डर्मा का मतलब होता है त्वचा यानी कि स्किन। इसका मतलब ये स्पाइनी स्किन ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिसके आपको दिखाई दे रहा होगा स्टारफिश वगैरह। ठीक है, ये फ्री लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि मरीन वाटर में पाए जाते हैं। ये, आ, जो है, आ, इनकी बॉडी में ट्रू बॉडी कैविटी होती है और क्या है ट्रिपोब्लास्टिक होते हैं ये। ये इनमें क्या है, ये, आ, ट्यूब सिस्टम पाया जाता है जो कि, आ, या ट्यूब सिस्टम होता है, मूवमेंट में काम आता है। ठीक है, और ये क्या है, हाई पावर की रीजनरेशन को, अ, जो है शो करते हैं। स्टारफिश, सी, अ, अर्चिन जो है वो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। ओके, सो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब फाइलम प्रोटोकॉर्डेटा, अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अब इन इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें क्या पाया जाता है, इसमें भी बायलेटरल सिमेट्रिक पाया जाता है। Triploblastic means three germs layer होते हैं। इसमें भी सिलेंड्रिकल शेप में पाए जाते हैं ये। ठीक है, और ट्रू बॉडी कैविटी होती है। इनके पास लाइफ स्पेंड करने के किसी भी, अ, जो है स्टेज में नॉर्च जो है नॉर्चार्ड भी पाया जाता है, जो क्या करता है मसल्स को जोड़ने में, ठीक है, अटैच करने में समर्थन यानी कि क्या है सपोर्ट जो है प्रदान करता है। एम्फीऑक्सॉन, बाइलोनोग्लोसस जो है वो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम देख सकते हैं, जो कि डायग्राम में आपको दिख रहा होगा। ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं फाइलम वर्टिब्रेटा यानी कि कशेरुक। एग्जाम्पल में आपको दिखाई दे रहा होगा, काफ़ी सी चीज़ दिखाई दे रही होंगी, इससे आपको पता चल रहा होगा, जैसे कि मेंढक हो गया, फिश हो गई और टर्टल हो गया और एलिफेंट हो गया, ठीक है। तो ये सब आपको दिखाई दे रहा होगा, यानी कि इनके पास लाइफ स्पेंड करने के लिए, लाइफ के स्टेजेस करने के लिए नो कॉर्ड होते हैं। इनके पास डोजरल नर्वर कॉर्ड होती है, तंत्रिका तंत्र होता है, ट्रोपोब्लास्टिक होती है और जिन्हें गिल पाउच से जोड़ा जाता है, ठीक है। और इनके पास ट्रू बॉडी कैविटी होती है। और जो इनके जो वर्ग हैं, क्लासेस हैं, पिस्कीज, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज, मैमेलिया, ये सारे ग्रुप इसके अंदर आते हैं। तो इनके बारे में भी देखते हैं थोड़ा बहुत। पहला आता है फिशेज, यानी कि मीन मतलब मछलियाँ, यानी कि फिशेज, जो कि आपको डायग्राम में आराम से दिख रही होंगी। ये क्या होता है, ये ताज़े और समुद्री पानी में पाए जाते हैं। इनकी जो स्किन होती है वो रेस्पिरेशन यानी कवर्ड की कवर कवर्ड करी हुई रहती है, जो सांस लेने के लिए क्या रेस्पिरेशन करने के लिए गिल्स होते हैं। बॉडी जो होती है स्ट्रीमलाइन होती है और एक टेल होती है, पूंछ होती है। स्ट्रीमलाइन का मतलब पानी को काटते हुए जाना, ठीक है। इनका टू चैम्बर्ड हार्ट होता है और ब्लड जो होता है कोल्ड होता है, ठंडा खून होता है इनका। और इनका जो हार्ट होता है, दिल होता है, वो दो चैम्बर होते हैं इसके अंदर, ठीक है। और जो स्केलेटन होता है वो या तो कार्टिलेजिस से बना होता है या बोन से बना होता है। स्किलियोडॉन, लिवरियो रोहिटा इसके एग्जाम्पल है, और जो मछली आप देखते हो वो इसके एग्जाम्पल है। अगला टॉपिक आ जाता है हमारा एम्फीबिया, उभयचर, यानी कि जो पानी में भी रह सकते हैं और पानी के बाहर भी रह सकते हैं। ये एनिमल्स क्या होते हैं, ये अनकवर्ड स्किन के होते हैं, खुली त्वचा वाले होते हैं, ठीक है। और क्या है, इनका जो दिल होता है, इनका जो हार्ट होता है वो तीन चैम्बर, यानी उसके अंदर हर हार्ट के अंदर तीन चैम्बर होते हैं। और ये भी ठंडे ब्लडेड होते हैं, यानी कि ये भी ठंडे खून वाले होते हैं, गर्म खून नहीं होता है इनके अंदर, बताओ, है ना। सो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। ये क्या है, ये एग्स रिप्रोड्यूस करते हैं विदाउट कोई हार्ड शेल, कोई हार्ड सेल नहीं होता है इनके, ठीक है। जो कवर्ड होता है वो शेल हार्ड नहीं होता है। ये पानी और ज़मीन दोनों पर पाए जाते हैं, जैसे फ्रॉग्स हो गया, सलमेंडर्स हो गए, ये सब एग्जाम्पल्स हो जाएंगे इसके, ठीक है। और अगर अगली बात कर ली जाए रेप्टिलिया, रेप्टिलिया मतलब सरीसृप, जो कि पानी में क्या है, पानी में भी तैरेंगे और बाहर भी रहेंगे, ठीक है। They are terrestrial as well as aquatic. Skin is covered by scales. They are cold blooded animals mostly having three chambered heart expected crocodile. क्या है कि यह टेरेस्ट्रियल भी होते हैं और एक्वेटिक भी होते हैं। जो आ, ये कोल्ड ब्लडेड भी होते हैं और इनका जो हार्ट होता है तीन चैम्बर्ड का होता है, बट क्रोकोडाइल को छोड़कर।
ये जो अब एग्स रिप्रोड्यूस करते हैं वो हार्ड जो उनका कवर होता है, जिसकी अंडे, अंडे के बाहर का जो शेल होता है वो हार्ड होता है, और जो ये सांस लेते हैं वो लंग्स के थ्रू लेते हैं। स्नेक की बात कर लो, टर्टल की बात कर लो और क्रोकोडाइल की बात कर लो, ये सब एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके किस चीज़ के, ये हो जाएंगे आपके रेप्टिलिया के। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। एवीज, एवीज को बोला जाएगा, यानी कि कक्षा इनकी जो बोली जाएगी, वर्ग जो बोला जाएगा वो बोला जाएगा पक्षियों का। ठीक है, ये क्या है, ये नॉर्मल टेम्परेचर के प्राणी होते हैं। ओके, क्या इनका जो दिल होता है, जो इनका हार्ट होता है वो चार चैम्बर्ड होते हैं, सबके तीन हो रहे थे, इनके चार हो गए। और ये गर्म खून वाले होते हैं, इनका जो ब्लड होता है वो गर्म होता है। ठीक है, और क्या है कि जो इनके एग्स होते हैं, जो ये अंडे देते हैं वो हार्ड शेल से कवर्ड होते हैं। ठीक है, और लंग्स से हम ये जो है फेफड़ों के थ्रू क्या है सांस लेते हैं। ठीक है, और जैसे इनके जो है दांत नहीं होते, और ये जो भालू की चोंच लिखा है ना, तो ये ज़रा थोड़ा हिंदी में मिसप्रिंट हो गया, तो इसको इतना ध्यान रखेगा। ठीक है, पंजे वगैरह नहीं होते। और जैसे कि बात की ली जाए सब एग्जाम्पल इसके, जब ये सफ़ेद स्टॉर्क, ठीक है, बत्तख की बात कर ली जाए, कबूतर, कौवा, गौरैया, इन सब की बात कर ली जाए तो वो सब इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। ये सारे पक्षी जितने भी होते हैं वो इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। ठीक है, अब अगला अगर हम क्लास की बात करें तो मैमिलिया आ जाएगा, जिसमें स्तनधारी आते हैं। स्तनधारी क्या है, अभी जो पीछे हम पढ़ लेते हैं वो एग्स रिप्रोड्यूस करते हैं, बट ये क्या है, ये डायरेक्टली बेबी डिलीवर करते हैं। ठीक है, ये भी चार चैम्बर्ड होता है इनका, गर्म ब्लड होता है, सांस ये लंग्स से लेते हैं। ठीक है, मिल्क प्रोडक्शन होता है इनका ये। ठीक है, और जो इनके लंबे लंबे बाल भी होते हैं, हेयर्स होते हैं, नेल्स होते हैं, इनको पसीना भी आता है। ठीक है, और ऑयल ग्रंथियाँ भी होती हैं, ग्लैंड्स भी होती हैं। और ये जो बर्थ करते हैं, जन्म देते हैं, वो डायरेक्टली जो यंग वंस होते हैं, ऑफ स्प्रिंग्स होती हैं, उनको जन्म देते हैं, एग्स नहीं देते हैं। ठीक है, और जितने भी मूल जो मिल्क प्रोडक्ट प्रोड्यूसिंग एनिमल्स हैं, ठीक है, और जो ह्यूमंस हैं, वो सब इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे। और thanks for watching, have a nice day, take care, bye bye.